नहीं मालूम, मैं उस धर्म को क्यों परिवर्तन करूँगा?
जब sonia, हाँ
मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ, ब्राह्मण परकुल से बिलोंग करता हूँ, इन्हीं संस्कारों के साथ बड़ा हुआ, तो मैं जिस धर्म का मुझे ये भी नहीं मालूम, मैं उसको क्यों चेंज करूँगा? अगर ठीक है, मेरे को अगर इनसे शादी करनी होती तो मैं इनका धर्म चेंज कराता। तो इस चीज़ को समझिए, इन्होंने ज़बरदस्ती मुझे कराया है, क्योंकि जिस दिन वो पेपर साइन हुआ था वहाँ पे लोगों ने बोला था जो भी थे कि आपके परिवार को तो जन्नत यहीं मिल गई। इसका मतलब मुझे अभी समझ नहीं आया, पर लेटर ऑन मुझे ये चीज़ें समझ आई। उसके बाद कुछ बंगला के कागज़ साइन कराए गए, कुछ रजिस्टर थे। जिस आदमी को बंगला नहीं पढ़नी आती हो वो क्या क्या पढ़ेगा, क्या साइन करेगा?
आपने बताया कि आपसे साइन करवाए गए, ये साइन कोई क्या दबाव में कैसे करा सकता है? क्योंकि आप भी अधिकारी थे वहाँ पर, एक रेपुटेटेड कंपनी में आप वहाँ पर जॉब कर रहे थे, तो आपको जबरन ये सब करवाया गया, पुलिस के पास आप जा सकते थे?
सर, मैं पुलिस के पास जा सकता था। जब इनिशियली जब इनके जो सारे समुदाय के लोग वहाँ पे थे तो उन्होंने क्लियर कट मेरे को बोला था आपको झूठे चार्जेसों में फ्रेम करा देंगे और कभी भी bangladesh से आप बाहर नहीं निकल पाओगे। तो वो एक दबाव मेरे मानस में एक तरह से मैं आ गया उस प्रेशर में, मैंने हाँ ऐसा हो सकता है, क्योंकि bangladesh में ये हो सकता है, क्योंकि इनके जो समाज इनका वहाँ है, इनके सारे कनेक्शंस वहाँ पे हैं, इनके संगठन काफ़ी स्ट्रांग थे, वकील थे, पुलिस थी, सब इनके साथ में थे। तो एक ये पूरी टीम की तरह काम करते थे ये लोग। मतलब अगर घर में देखेंगे तो डेली कोई ना कोई आया ही करता था, और जब भी मुझे प्रेशराइज किया जाता था तो काफ़ी लोग आते थे, मार पिटाई में भी काफ़ी लोग शामिल रहते थे। तो मैं एक सिर्फ उनके लिए एक साधन था पैसा देने के लिए, और उससे उससे ज़्यादा कुछ नहीं था।
शुरू शुरुआती दौर में आपने बताया कि आपको वो, आपने जो दावा किया है, आरोप लगाया कि वो मुझे फ़ोन करती थी, प्रेशर करती थी कि मिल लो आपका प्रोडक्ट को लेकर, तो आपको उसी वक्त संभल जाना चाहिए था, तो अब आप क्यों नहीं संभले, फिर आगे क्यों बढ़े आप?
सर, मैं आगे बढ़ा नहीं, <clears throat> मैं बिल्कुल आगे नहीं बढ़ा, मैंने बिल्कुल रोक दिया उनसे। पर बार बार फ़ोन करना, फोटोज़ भेजना, फिर ऑल ऑफ सडन एक दिन घर में ही आ जाना, ऑल ऑफ सडन एक दिन घर में ही आ जाना, फिर धीरे धीरे अपने परिवार के लोगों को ले आना। तो इस तरह से मैंने कई बार कोशिश की, ऐसा नहीं कि मत आओ, बस इग्नोर भी किया, पर वो बार बार चीज़ें की गई, बार बार प्रयास किए गए। और जब कोई आदमी घर तक पहुंच गया, आप अपने परिवार के लोगों को ला रहे हो, तो उस तरह से एक चीज़ें उन्होंने फ्रेंडली करने की कोशिश की, तो उसके जरिए से
आपको लगता है कि कहीं ना कहीं गलती आपकी रही है, क्योंकि उसके बाद उन्होंने दबाव बनाना शुरू किया था?
गलती बिल्कुल रही है सर। आई मतलब गलती मुझसे करवाई गई, गलती है मेरी, मैं भी वहाँ पे था, मैं भी सही समय पे आवाज़ उठा सकता था, पर हाँ किसी दबाव के कारण जो कि मेरे पे अच्छी तरह से क्रिएट किया गया वहाँ पे लोकल बॉडीज़ के द्वारा, तो मैं नहीं कंप्लेन कर पाया।
जिस तरह की आपने बताया कि कुछ ऐसे फ़ोटोज़ उन्होंने दिखाए आपको, क्योंकि जो समाज में नहीं आने चाहिए थे, और शायद उन फ़ोटोज़ को अगर आप नहीं खिंचवाते तो शायद आप इस पूरे दंगल में नहीं फंसते।
हम्म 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 बिल्कुल आपने सही समझा, अगर उन फोटो में नहीं, मतलब वो कॉम्प्रोमाइज़ फोटोज़ नहीं होते और तो शायद चीज़ें और बेहतर हो सकती थी।
हम्म।
तो अब पुलिस के पास आप यहाँ पर जा रही हैं, उन्होंने पुलिस के पास आरोप लगाया कि आप उनके पति हैं, आप उनके बच्चे के पिता हैं, आप उन्हें छोड़ कर आए हैं, तो ऐसी स्थिति में आपने नोएडा पुलिस को क्या स्टेटमेंट दिया?
सर एक चीज़ समझिए आप, ये महिलाएं हैं, इनसे मेरी बात हुई थी, ये sonia haider से काफ़ी प्रभावित हैं, ठीक है, जो अभी पाकिस्तानी जो seema haider हैं, जो उनसे काफ़ी प्रभावित हैं।
सीमा है।
इन्होंने बोला भी था मैं इंडिया आऊँगी और मैं उसी प्लेट उसी उस पर काम करूँगी। अगर आप देखिए इनकी जो रणनीति है या जो भी प्लानिंग है वो उसी तरह से एग्जीक्यूट कर रही हैं। आज आप देखिए सर, पंद्रह महीने में हर चीज़ एक वेल प्लान्ड प्रूफ है उनके पास में, सारे सॉलिड प्रूफ्स वो दे रही हैं, सारे फोटोज़ दे रही हैं। कौन इकट्ठे करता है सर ये सब चीज़ें? एक जगह आप एक प्लानिंग कर रहे हैं तो ये चीज़ें मैंने नोएडा पुलिस को भी समझाने की कोशिश की, मैंने अपना पक्ष भी रखा कि मेरे साथ ये सब चीज़ें ज़बरदस्ती हुई। जैसे एक आपके मन में भी विश्वास होगा कि एक आदमी के साथ ज़बरदस्ती कैसे हो सकती है, मुझे सही समय पे कंप्लेन करनी चाहिए, मैं एक पुरुष हूँ, पुरुष के चलते सर मेरे ऊपर मुझे ऑलरेडी अपराधी मान लिया गया है देश के मीडिया के द्वारा, देश के लोगों के द्वारा, जो भी है पुलिस एक अपराधी मान लिया गया क्योंकि मैं एक पुरुष हूँ। पर उन हालातों को कोई नहीं समझ रहा है, उन हालातों को वो लोग समझ सकते हैं जो उन देशों में काम कर रहे हैं। आप हमारे भारत जैसा लीनियंट कानून हर जगह नहीं है। जो भी हमारे यहाँ सबको इक्वलिटी का दर्जा है, पर आप वहाँ जाइए वहाँ इक्वलिटी का दर्जा नहीं है। तो सर्कमटेंसेस को कोई समझने को तैयार नहीं है, because circumstances can not be use as evidence. तो ये चीज़ मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ सर पुलिस को, पर अभी तक मेरा तो जो मैंने पक्ष रखा गया कहीं सामने आया नहीं है सर। तो मेरी तो यही अपील है कि चीज़ों को ट्रांसपेरेंट तरीके से देखा जाए, ये नहीं कि मैं एक आदमी हूँ तो मैं गलती कर सकता हूँ, वो एक औरत है तो गलती नहीं कर सकती है। और उसको कुछ ना कुछ सपोर्ट है सर, जिसके तहत सपोर्ट सिस्टम के तहत वो यहाँ पे काम कर रही है।
sonia akhtar यहाँ पर पहुंची हैं तो उन्होंने ये दावा किया है कि आपने उनके साथ शादी करी, आपने बोला कि दबाव से शादी हुई, उन्होंने पुलिस के सामने ये स्टेटमेंट दिया कि वो बच्चा आपका है, आपने बोला कि कुछ ऐसी स्थितियां थी जिसकी वजह से बच्चा हुआ। अब बच्चे को लीगली अधिकार जो दिलवाने के लिए उसकी आड़ में भी वो आ सकती हैं यहाँ पर।
हंड्रेड परसेंट प्लान यही है सर, प्लान यही है और यही इसी थ्योरी पे काम हो रहा है सर। कहना नहीं चाहिए, बच्चे को एक तरह से टूल के तरह यूज़ किया जा रहा है। और कल उन्होंने एक धर्म पे भी एक टिप्पणी दी है कि दोनों धर्मों को मैं यूज़ कर रहा हूँ। वो मेरे धर्म के बारे में बोलने वाली कौन होती हैं? मैंने सिर्फ आज तक ये बोला कि मेरा ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन कराया गया।
हम्म, लेकिन जिस तरह से वो बच्चा लेकर आई हैं, बच्चे को तो जो राइट्स मिलेंगे उस राइट्स के आधार पर वो यहाँ पर दावा कर रही हैं।
सर देखिए, कानूनी रूप से जो चीज़ें होंगी ना वो मैं करने को तैयार हूँ और उसको मैं मानूंगा। उससे आप नहीं भाग सकते, चाहे वो भारत का कानून हो चाहे वो bangladesh का कानून हो। मैंने जो चीज़ें घटना हुई है सारी bangladesh में हुई है, तो जो आज जो भी प्रमाण वो दे रही हैं वो bangladesh के दे रही हैं। हिंदुस्तान में उनकी क्या एंट्री है? कुछ नहीं है। मैंने एक डिवोर्स का केस फाइल किया है सर, जो विचाराधीन है।
उसका जो डिसीजन आएगा वो मान्य होगा। अगर मैं उसको नहीं मानता हूँ then I am a defaulter, उसमें मेरे कंप्लेन कीजिए। अगर, अगर इंडिया में भी कोई कानूनी रूप से है तो मैं करने के लिए तैयार हूँ।
सीमा, हाँ, Seema Haider को लेकर किस तरह की बातें आपके बीच में, इन दोनों के बीच में हुई आप?
जब ये Seema Haider का प्रकरण हुआ तो ये एक्चुअली कुछ लोगों के संपर्क में थी जो मेरे भी संपर्क में थे, तो उन्होंने उन लोगों से सीधा ये बोला था कि मैं इंडिया जाऊंगी और Seema Haider के रोल पे मैं काम करूंगी।
हम्म,
पुलिस प्रशासन वहाँ काफ़ी इन चीज़ों को सुनता है और बुरा मत मानिए आप मीडिया से हैं, बोले मीडिया इन चीज़ों को काफ़ी हाईलाइट करके दिखाता है और एक प्रेशर क्रिएट करूंगी।
हम्म,
अगर मेरी बात नहीं मानता है वो, जो मैं पैसे मांग रही नहीं देती, तो मैं उसी मॉडल पे काम करूंगी। और ये बात उन्होंने मुझे भी शेयर की थी।
हम्म। कुछ ऐसी जानकारियां आपको मिली हैं जो उनके साथ कोई उनके दोस्त या उनके जानने वाले भी हो?
हाँ, उनके एक बहुत अच्छे मित्र हुआ करते थे जिनसे अगर आप देखेंगे तो ये तीन बहनें हैं, इनने ये बीच वाली इन्होंने शादी नहीं की थी। इनका एक कोई दोस्त है जिनसे ये शादी करनी चाहती थी, शायद वो एक ड्रग एंड आर्म्स एक्ट के अंदर अभी bangladesh जेल के अंदर हैं।
हम्म।
जो नाम जानता था, उन्होंने एक बातचीत के दौरान नाम बताया था, कोई बाबू करके नाम बताया था।
आप जानते थे उन्हें? अच्छा, फिर क्या हुआ उनके साथ, क्या हुआ उनके?
ये जो मुझे लास्ट मालूम पड़ा कि वो जेल में है, उनको सजा हो रखी है, तो वही है।
कितने समय पहले की बात है ये जब जानकारी?
ये मुझे जानकारी सर, मतलब आप ये बोले मई या जून के दौरान ही जब ये बात कर रही थी किसी से, तो उसी दौरान मैंने सुना, फिर मैंने इनसे पूछा तो उन्होंने मुझे बताया हाँ ऐसा ऐसा था।
ये मतलब दावे के साथ आप कह सकते हैं कि उन्होंने ऐसा कहा था?
हाँ बिल्कुल, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, मैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट दावे के साथ कह सकता
तो आपने उस दोस्त का जिक्र कभी किया था इनके साथ?
हूँ। नहीं, शुरू में जब जिक्र किया तो इनको कोई बहुत ज़्यादा अच्छा लगा नहीं, तो फिर बात करी नहीं मैंने इस बारे में ज़्यादा।
क्या कुछ ऐसे उनके नज़दीकी थी, फैमिली वगैरह मेंबर था या कोई?
हाँ, उनके पूरा परिवार उनको जानता है, उनके परिवार का आना जाना था, ये भी इन्होंने बताया था। उनकी शादी भी होने वाली थी, ये भी बताया था।
अच्छा, उसके बाद नहीं हुई।
उसके बाद शादी नहीं हुई, शायद वो जेल वगैरह में चले गए तो शादी नहीं हो पाई उनकी।
आखिरी सवाल यह है कि नोएडा पुलिस के साथ लगातार उनका भी जो बयान दर्ज किए गए हैं, आपके भी बयान दर्ज किए गए हैं, अब पुलिस का क्या रुख है?
सर, पुलिस ने जो लास्ट है वो अपनी कार्रवाई कर रहे हैं, अपने हिसाब से चीज़ों को ट्रैक कर रहे हैं। मेरा जो पक्ष था वो सुन चुके हैं, क्योंकि ये जो मीडिया में आने से पहले ही कई बार मैं अपने बयान दे चुका हूँ, मैं अपनी कंप्लेंट दे चुका हूँ, तो ये सब है सर।
अब कोई आखिरी आपका पड़ाव, जब कुछ ऐसा करना चाहते हैं क्या कोर्ट के सामने या पुलिस के सामने आप जाना चाहते हैं, कोई दलील अपनी तरफ से देना चाहते हैं?
सर, मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, मैं जो पहले भी आपके चैनल से भी कर रहा हूँ, पहले भी बोल चुका हूँ, इसको पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ देखा जाए। एक महिला है या बच्चा है तो सिंपैथी होनी चाहिए, पर फैक्ट्स पे भी ध्यान देना चाहिए। एक महिला यहाँ आ रही है, सुनियोजित तरीके से सारी चीज़ें एक के बाद एक रख रही हैं, पूरी टूल किट है और कोई ना कोई इनके साथ बैक हैंड सपोर्ट है।
कोई कंप्लेंट आप कोर्ट की तरफ जाना चाहते हैं लेकर अभी?
सर, मैं मेरे इसमें मेरे वकील हैं जिनके थ्रू मेरी बातचीत चल रही है, तो उनकी सलाह के अनुसार मैं आगे बढ़ूंगा।
किस तरह की कोई कंप्लेंट वगैरह ले आएंगे?
मतलब मैंने उनसे अपने वकील साहब से बात किया, उन्होंने मेरी एक कंप्लेंट भेजी थी पुलिस को, तो कल मेरी उनसे मुलाकात हुई थी, तो वो आज मुझे बताने वाले हैं कि नेक्स्ट स्टेप क्या करना है।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो saurabhkant tiwari जो bangladesh से आई हुई sonia akhtar के खिलाफ कोई कंप्लेंट देना चाहते हैं, उसमें क्या कुछ रहेगा ये अपने वकील के जरिए वो कोर्ट तक पहुंचेंगे। पाकिस्तानी महिला seema haider की तरह bangladesh से sonia akhtar भी भारत पहुंची है। sonia akhtar ने दावा किया है कि उनके पति भारत के नोएडा में रहते हैं और नोएडा में वो पहुंची है, जहां पर इस वक्त बात करने के लिए News18 इंडिया पर खास बातचीत के लिए वो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि आखिर क्या ये पूरा मामला है और कब उनकी मुलाकात हुई। sonia जी, ये पूरा बताइए प्रकरण।
हाँ जी, मेरा नाम sonia akhtar है, मैं bangladesh से आया हूँ, मैं ढाका में रहने वाला हूँ। तो मेरा जो हस्बैंड है saurabhkant tiwari, वो इंडिया का है। उनसे मेरा मुलाकात हुई, वो, आ, दरअसल वो bangladesh में जॉब किया छह साल, सिक्स ईयर उन्होंने जॉब किया bangladesh पे, कल्टीमेक्स एनर्जी bangladesh प्राइवेट लिमिटेड में, उसमें डीजीएम थी वो सर्विस का। तो उनके साथ मेरा मुलाकात हुआ। मैं, मैं भी किसी और कंपनी में जॉब किया bangladesh पे, मैं तो बांग्लादेशी हूँ। तो उस कंपनी के थ्रू से मेरा एमडी ने उनके कंपनी मेरे को भेजा था जे या करने के लिए, हमारा जो प्रोडक्ट है केमिकल वगैरह इसको सेल करने के लिए। तो मैं गया था उनके कंपनी जो ओनर है जॉन सर से मिलने और उनसे मिलने के लिए। तो एक दिन मिल नहीं पाया, दूसरे दिन मेरा जो हस्बैंड है saurabhkant tiwari से मैं मिली हूँ मीटिंग पे। उसके बाद तो मीटिंग तो हुआ है, उसके बाद उन्होंने मेरे को प्रपोजल किया डायरेक्टली, जा, आ, तुम मेरे को शादी करोगी। मैंने बोला सर आप तो मेरे से अब मैं उम्र में भी बड़ा है, पोजीशन में भी बहुत आ, बड़ा है, तो और धर्म भी आपका चेंज है, ये नहीं हो सकती है। फिर बोला मैं धर्म चेंज कर दूंगी तो तुम मेरे से शादी करोगी। तो आ, मैंने बोला करके तो दिखाया, मैं ऐसे ही बोला था। फिर उन्होंने, मुझे नहीं पता था जो उन्होंने धर्म चेंज कर देगी। फिर उन्होंने 11 अप्रैल 2021 में उन्होंने bangladesh कोर्ट पे जाकर एकदम लीगल तरीके से उनका जो पासपोर्ट है उनको दे के, तो उन्होंने उनका खुद का धर्म हिंदू से मुस्लिम बना है। उसका एफिडेविट है मेरे पास, प्रूफ है, सब कुछ है। उसके बाद 13 अप्रैल में उन्होंने गया अगरतला बॉर्डर पे जाके जो शादी से पहले अंगूठी, नोज पिन, जो कान का दुल है, झुमका उन्होंने लेके आया। उसके बाद 14 अप्रैल 2021 में मेरा शादी हुआ है, निकाह हुआ है बाइतुल मुकर्रम मस्जिद, bangladesh में जो सबसे बड़ा मस्जिद है बाइतुल मुकर्रम में, जो bangladesh मुस्लिम धर्म अनुसार जो निकाह होती है, तो उस धर्म अनुसार मेरा निकाह हुआ है, शादी हुआ है। उसके बाद मैं, आ, उनके साथ उनका जो कंपनी क्वार्टर है वसुंधरा में ढाका, उसमें रहती थी एक साथ।
अच्छा।
हाँ, उसके बाद उन्होंने क्या है, मेरा हमारा तो बहुत अच्छे से चलती थी। मेरा जो बच्चा है एक, हम दोनों का एक बेटा है, 20 अप्रैल 2022 में उसका पैदा हुआ है। उन्होंने क्या है, उनका जो पहला इधर का जो बीवी है, बच्चा है, फैमिली है, उन्होंने छुपाया है मेरे से, धोखे से शादी किया है। पहले बताया जो उनका पत्नी मर चुकी है, किसी को मत बताना। उसके बाद जब मैं प्रेग्नेंट हूँ तब उन्होंने बता रही है चार महीने बाद जब उनका एक बीबी है, दो बच्चा भी है, वो भी जिंदा है। फिर भी उन्होंने झूठ बोला है। बोल रही है जो उनका बीबी के साथ उनका कोई फिजिकल रिलेशन नहीं होती है, उनका बीबी के साथ उनका कोई अच्छा रिलेशन नहीं है, जस्ट बीबी है बस, उनका दो बेटा भी है। उस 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 टाइम पे हम दोनों का बहुत ज्यादा लड़ाई हो गया था। फिर मेरे को बता रही है आप तो तू प्रेग्नेंट है, मुस्लिम है, तेरा शादी हो चुकी है, अब तो तू मेरे को छोड़ के नहीं जा सकती है। उसके बाद मेरे को बहुत समझाया, उसके बाद ठीक है मैंने मान लिया। फिर वह हम दोनों एक साथ में थी, हमारा एक बेटा हुआ है, तब भी वो मेरे साथ थी। सात महीने का इस बच्चे को छोड़ के चौबीस दिसंबर दो हज़ार बाईस में उन्होंने हम दोनों को धोखा दे के चलाया इंडिया वापस।
अच्छा, तो उसके बाद कैसे आपका संपर्क फिर इनसे हुआ?
हाँ हाँ, उसके बाद मैंने बहुत कांटेक्ट करने का कोशिश किया। जब भी फोन करती हूँ उनका फोन, जो रचना शर्मा है उनका बीबी फोन उठाती है, बहुत गाली देती है। मेरे पास बहुत सारा चैटिंग है, वो देखेंगे किस तरह का फोटो भेज के मेरे को बोल रहे हैं लेटेस्ट देख, जिसमें उसका हस्बैंड उसको पप्पी कर रही है, मतलब मेरे को जेलासी कराने के लिए ये सब किया है उन्होंने। तो उसके बाद मैंने बहुत कोशिश किया उनसे बात करने का, वो मेरे को बहुत थ्रेट किया है। उसका पत्नी बोल रही है जो नहीं जाएगी। मैं कंपनी क्वार्टर में थी तब तक मैं कंपनी क्वार्टर में ही हूँ। उसके बाद जो कंपनी से मेरे को नोटिस आया है जब कंपनी क्वार्टर छोड़ दो। मैंने बोला क्यों? क्योंकि आपका पति का कोई नौकरी नहीं है, खत्म है, वो bangladesh से जा चुकी है, वो कभी bangladesh में नहीं आएगी। तब तो मेरा क्या, तब मैं क्या करूं? मैं तो उस टाइम पे इतना टूट चुकी थी, मैं फैमिली को बता दिया ये प्रॉब्लम हो रही है। फिर मैं, मैं फरीदपुर चला गया इस घर छोड़ के बच्चा को लेके। उसके बाद उन्होंने क्या किया, मेरे से तो कोई कांटेक्ट नहीं किया। मैंने पूछा, बोला मैं एक महीने बाद आ जाऊंगी, दो महीने बाद आ जाऊंगी। मैं जस्ट मेरे को घुमाया, दो तीन महीने घुमाने के बाद एक, एक मई में मैं इंडिया में आया हूँ उनसे मिलने के लिए। सीधा एयरपोर्ट से कार बुक करके मैं उनके घर, जो मेरे को नोएडा का पता था, नोएडा में आ चुकी हूँ शिवालिका होम्स में। तो तब लगभग रात बारह बज गया है। उन्होंने क्या है पहले से ही गार्ड को मना कर दिया, बांग्लादेशी कोई आएगी तो घुसने मत देना। उसके बाद उन्होंने घर से उधर, मैं फिर भी मैं गाड़ी लेके अंदर गया। अंदर जाने के बाद उन्होंने मेरे को धक्का मार के उधर से बाहर काट दिया, मेरे को बहुत टॉर्चर किया है। उसके बाद उन्होंने, मैं टैक्सी वाला का जो नंबर था उनसे मैंने उनको फोन किया था, तो वो टैक्सी वाला को नंबर के उन्होंने, उनका जो बीबी है रचना शर्मा, और उन्होंने क्या किया जो टैक्सी वाला को जो उनको जाके तू कोई सुनसान जगह में छोड़ दे, कहे तू रेफ कर दे, कुछ भी कर ले, बेच दे, दिल्ली में लेके उसको बेच दे, कुछ भी कर ले तू उसके साथ। दो घंटा मेरे को सड़क पे घुमाया। जब मैं नोएडा के जो रेडिसन ब्लू है उसके आप लोग जाके उधर भी पता कर सकती है, रेडिसन ब्लू के साइड से जा रही हूँ, तब रेडिसन ब्लू मैंने चिल्लाया, रेडिसन ब्लू वाला ने उस गाड़ी को रोक के मेरे को उधर उतराया। उसके बाद उन्होंने क्या किया, मेरे को bangladesh में कांटेक्ट कराने के मैंने फोन को वाईफाई से कनेक्ट कर दिया। मैंने बच्चा छोड़ के आया था bangladesh में, मैंने कांटेक्ट कर लिया। उसके बाद उन्होंने बोला आप मैडम आप रोए मत, घबराए मत, आप बैठ जाइए, इधर तो कमरा नहीं है, हम लोग कहीं आपके पास पैसा है? मैंने बोला हाँ। रुक सकती है होटल पे? मैंने हाँ रुक सकती हूँ। तो आपको मैं एक कमरा बुक कर देती हूँ। तो उन्होंने उधर से फोन करके क्राउन प्लाजा जो है सूरजपुर थाने के आसपास, वो क्राउन प्लाजा में ना उन्होंने एक कमरा बुक कर दिया दो सौ एक नंबर रूम पे। उसके बाद उन्होंने वो क्राउन प्लाजा का जो गाड़ी है जाके मेरे को रेडिसन से लेकर आया रात दो बजे।
उस वक्त आपका बच्चा तो वो वहाँ,
हाँ, bangladesh में मेरा मम्मी के, मेरा बहन के पास मैंने छोड़ के आया था, मेरा दूध पीते हुए बच्चा को छोड़ के आया था।
ये, ये मई की बात बता रही है, इसी साल।
हाँ, मैं के, हाँ इसी साल मैं तो तीन महीने हो चुकी है।
हम्म,
उसके बाद उनके मैंने कांटेक्ट किया सुबह जे, अ, मैं तो, मैं क्या करूं, आप मेरे से मिलो। तो रचना शर्मा बोल रहे तो पति का ढूंढ लेंगे तेरा, वो बहुत सारा मेरे रेंडी मेंडी करके बहुत सारा गाली दिया जो हिंदी में आती है, बहुत सारा। उनका भाई को भी मैंने फोन किया था, सौरभ कांत तिवारी का जो भाई है सुनील कांत तिवारी जी को मैंने एयरपोर्ट से ही फोन कर दिया, टेक्सेला का नंबर से।
हम्म,
उन्होंने भी मेरे को बहुत धमकाया, उन्होंने वो बहुत राफ बिहेव किया मेरे से, मतलब इतनी धमकाया, बहुत कुछ बोल रही है, मतलब मेरा फैमिली कैसा है, मतलब इतनी मेरे ऊपर मतलब गलत एग्जाम दे रही है, तेरा फैमिली कैसे है, तो इस तरह से तू किसी को शादी कर लिया, मतलब इस तरह से तू किसी को से या कर लिया, मिस्टर तरफ से शादी कर लिया तो आप सबको तो पता है शादी कर लिया है, तो इसमें क्या गलती है।
हम्म।
तो उन्होंने मेरे को बहुत मतलब मेंटली टॉर्चर किया। उसके बाद मेरे पति तो उधर से भाग गया शिवालिका होम से, सूरजपुर थाने वाले को मैंने उधर से चौकी पे गया, चौकी से मेरे को सूरजपुर थाने पे भेज दिया। सूरजपुर थाने वाले जो सर है उन्होंने उनको फोन किया मेरा हस्बैंड को, वो क्या है घुमाया, वो आया नहीं। दो दिन में सूरजपुर थाने पे ही स्टे किया, नाइट स्टे किया। मतलब मैं, मेरा इतनी बुरी हालत हो गया था, मतलब आप तो देख ही रही है अभी मेरा हालत क्या है, और फोटो देखिए मैं क्या से क्या हो गया हूँ, बच्चा लेके इतनी सफर किया। उनके बाद उन लोगों ने दो दिन मेरे को रख के उसको बोला है तू आके मिल एक बार, तो उन्होंने पच्चीस लोग लेके आया है। मेरे को इससे बात तो धमकाया, मेरे को bangladesh में फोन करके बोल रहे उसका लाश जाएगी इधर से, तुम्हारा बेटी को लेके जाओ ना तो लाश जाएगी उसका, इंडिया में उसको मार के इधर ही गाड़ दूंगी, उसको लेके जाओ। बहुत मेरा फैमिली वालों को भी बहुत उन्होंने धमकाया। धमकाने के बाद दो दिन बाद उन्होंने सूरजपुर थाने पे आया। थाने पे आने की एक मीटिंग हुआ है, उधर उसका पत्नी भी आया, ए, तो उसका पत्नी भी मेरे ऊपर हाथ उठा दिया। उधर मैं मेरा हस्बैंड को पैर छुआ था तो उन्होंने हाथ उठा दिया, तो पुलिस थाने वाला ने उनको रोका है। उसके बाद उन्होंने हस्बैंड को पूछा है तो बोल रही है मेरा पत्नी नहीं है, आ, मेरा कोई, आ, या बच्चा को डीएनए करो, मतलब उल्टा सीधा बोला है। उसके बाद और सूरजपुर थाने वालों ने उनको बोला है तेरा पत्नी है, लड़की आया है उधर से, ऐसा ऐसा थोड़ी आया है। तो उन लोगों ने एक लिखवात लिखा है, जो मैं sonia akhtar, आ, मेरा हस्बैंड का नाम सौरभ कांत तिवारी है, मैं bangladesh से इंडिया आया हूँ मेरे पति से मिलने के लिए, सूरजपुर थाना से थ्रू से मैंने उनसे मिल लिया है, तो अब मैं खुश हूँ। इसमें एक सिग्नेचर भी लिया है मेरा, मैं उसमें एक लिखवात भी दिया है, मतलब कंप्लेन भी किया, एकदम लिखित कंप्लेन किया मेरा हस्बैंड के नाम पे, जो ऐसा ऐसा मेरे से किया है। तो उन पे वो मेरा हस्बैंड का भी सिग्नेचर है, आप जाके सूरजपुर थाने को भी पूछ सकती है। उनके बाद उन्होंने तो उसके बाद मेरे को रेडिसन में उन्होंने आया है, मेरे को फिर से रेडिसन में या कर दे। उस टाइम के उन्होंने बिल पे किया। तो सात दिन मेरे को घुमाया, इधर दिल्ली से आगरा, आगरा से दिल्ली, ऐसा करके मेरे को घुमाया। घुमाने के बाद मेरे को भेज दे bangladesh. क्या बोल के भेजा है, मैं आ जाऊंगी, मैं आ जाऊंगी, बच्चा का खर्चा पानी दूंगी, तुम लोगों को देखूंगी, मैं तुम्हारा साथ हूँ, मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी। वो बहुत मतलब बहुत झूठ बोला है मेरे से। उस टाइम पे जब मैं या, मतलब एयरपोर्ट में थी, मैंने इतनी रोया था राहुल को फोन करके, उसका एक मामा का लड़का है राहुल, उसको मैंने फोन किया है, जो एक बार उसको फोन उठाने के लिए बोलो तो वो मेरे को फोन करके बोल रही है मैं तू जा, मैं आ जाऊंगी तेरे पास, बट वो नहीं आया। उसके बाद भी वो मेरे को बहुत घुमाया, bangladesh पे भी, भी मेरे ऊपर बहुत टॉर्चर किया उन्होंने, लोग देके पैसा देके खरीद के मेरे को रेप कराने का कोशिश किया मेरे ही घर में। उसके बाद मैंने उनको बहुत बोला है जब कुछ तो करो, मेरे पास कोई पैसा नहीं है, ना खाने का ना बच्चा को देखने का, अब मेरा भी जिंदगी है, मैं क्या करूं बताओ, आप आ जाओ, सब छोड़ के आ जाओ, नहीं नहीं आना चाहती हो तो मैं हम लोगों को बुला लो, मैं क्या करूं, बोला मैं आ जाऊंगी आ जाऊंगी, ऐसा करके मेरे को घुमाया। उसके बाद वो जानती है, मैंने सूरजपुर थाने पे बोल के गया था जब मैं दो महीने बाद बच्चा लेके आऊंगी, और सूरजपुर थाने वाले ने बोला है जो तू एक काम कर, bangladesh जाके एम्बेसी के थ्रू आ जा, हम लोग तेरा केस ले लूंगी, तेरे को देखूंगी इस मामला को। फिर मैंने आया, आने के बाद भी उनको बोला था, वो जानती है मैं दो महीने बाद आऊंगी, बट वो क्या है, मेरा आया है तीन अगस्त, मैंने bangladesh से आया हूँ, वो सब कुछ जानती है। मैंने पैसा उधार लेके फिर मैंने टिकट विकट करा के बच्चा लेके मैं आ गया हूँ फैमिली के अगेंस्ट आके, क्योंकि फैमिली भी बोल रहा था जो जाओगे तो मार देगी तुमको, क्योंकि उन, उन्होंने क्या है फैमिली को बहुत धमकाया, बहुत धमकाया। उसके बाद मैं आया हूँ तीन अगस्त में, इसके इस मतलब मेरा जो लॉयर है रेनू दीदी से मैं पहले से ही कॉन्टेक्ट किया है, जो ऐसा ऐसा है प्लीज मेरा को कुछ कर दो, तो उन्होंने बोला तुम हाँ ठीक है तुम आओ मैं देखूंगी तुम्हारा केस। फिर मैंने उनके घर ही आ गया, उन्होंने मेरे हेल्प किया है, उनको उधर से मेरे को टैक्सी बुक करा दिया है, इधर से बैठ के मैंने उस टैक्सी से आ गया उनके घर। घर आने के बाद चा-, चार तारीख में मैंने उनको फोन किया जे मैं तो आ चुकी हूँ, तो आप, आप क्या करोगी, तो बोला तू तो क्राउन प्लाजा पे आ जा, आप जाके क्राउन प्लाजा पे की पूछ सकती है जो चार तारीख में एक लड़की इसका बच्चा लेके चार पांच घंटा थी कि नहीं। मैं ग्राउंड प्लाजा में चार घंटे उसके लिए वेट किया, इतनी तकलीफ दिया इस बच्चा को, मन में मतलब कुछ खाने के भी नहीं थी मेरे पास, इतनी वो डिस्टर्ब किया। उस, उधर का जो पुलिस बोल रही है क्या हुआ है तेरे साथ, मैंने बोला है मेरा हस्बैंड बोला है इधर आने के लिए, वो मिलने आएगी, कहा आया नहीं अभी तक, मैंने बोला नहीं कहो तो फ्रॉड कर रही है तेरे साथ, तो चली जा घर। मैंने बोला कहाँ जाऊंगी। फिर मेरा हस्बैंड आया है, आके एक रेस्टोरेंट पे लेके गया, बच्चा को भी थोड़ा खिलाया। खिलाने के बाद मैंने बोला कहाँ जा रही है, बोला घर लेके नहीं जाओगी, बोला नहीं घर, घर नहीं ले सकती है, तुम लोगों को घर नहीं ले सकती। मैंने बोला क्यों, कहा नहीं ले सकती हूँ। तो मैं कहाँ लेके जा रही हूँ, क्योंकि देखना कहाँ लेके जा रही हूँ। उसके बाद उन्होंने क्या है नॉलेज पार्क के बाजू में, मेरे पास सारे पेपर है, नॉलेज पार्क के बाजू में एक होटल है द ड्यूलिंग इन, उन पे उन्होंने एक रात का स्टे करने का या बुक कर दिया है। उसके बाद मैंने उस होटल पे थी, आप उधर जाके भी इंफॉर्मेशन ले सकती है। तो उस होटल पे रुकने के बाद उन्हें एक दिन का नाइट का बिल दिया है।
अगले दिन का कोई बिल नहीं दिया और बच्चा का खाने का भी बोल के आया था खाने का आ, देना, उसके बाद उन्होंने खाने का भी कोई पैसा नहीं दिया। उसके अगले दिन मेरे को होटल वालों ने बोल रही है तो आपको चेकआउट है।
ये बताइए, Saurabhkant Tiwari से हमने बात की थी तो उनका ये कहना है कि उनका जबरन धर्म परिवर्तन आप लोगों के परिवार वालों ने किया।
नहीं नहीं, ये झूठ बोल रही है उन्होंने, एक बिल्कुल झूठ बोल रही है। मतलब उन्होंने क्या है, आप एक बात बताइए, आपको कोई जबरदस्ती मुस्लिम बना सकती है? आप बताइए, आप एक सुस्त आदमी है, तो उसके बाद आप दो साल कैसे स्टे किया? दो साल में एक बच्चा पैदा कर दिया, उस लड़की के साथ थी अपनी ही कंपनी क्वार्टर में, उसका भी मेरे पास यह है, वो जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो भी बिल है मेरे पास, आप उसको भी देख सकती है। उन्होंने सारे के सारे झूठ बोल रही है।
ये भी कह रहे थे कि उन्होंने धीरे धीरे पहले पाँच लाख रुपए की रकम मांगी और जबरन उनके ऊपर दबाव बनाता बनाया था, आपके ऊपर हनी ट्रैप करने का भी आरोप लगा।
नहीं नहीं, ये झूठ है, झूठ है। जहाँ ये जो आप वो बोल रही है ना पांच लाख रुपये है, ये क्या है, जो मुस्लिम धर्म अनुसार शादी करती है तो निकाह एक रहम रहती है जो पत्नी के पास मतलब फिजिकल रिलेशन होने से पहले उसको पूरा करनी है। बट मेरा हस्बैंड कुछ दिन बाद दिया है, हाँ ये सही है जो उन्होंने पांच लाख रुपये दिया था, वो एक डिपॉजिट बना दिया था मेरे को, जो डिपॉजिट से कुछ मतलब तीन चार महीने बाद बाद कुछ पैसा आती थी, जैसे दो हजार तीन हजार करके, वो डिपॉजिट मैंने तोड़ दिया, तोड़ के मैंने इस जो आठ महीने का खर्चा उसमें से ही चलाया। आप उसको डिपॉजिट नहीं है।
ये भी आरोप लग रहे हैं लगा रहे हैं कि आप लोगों ने कम से कम साठ से सत्तर लाख रुपया उनसे ले लिया आपके परिवार वालों ने।
आप आप आ, ये झूठ है, ये सरासर उन्होंने झूठ बोल रही है। आप उनको पूछिए जब आपका bangladesh का सैलरी कितनी है, आप उनका bangladesh में कंपनी है, जो मैंने अपने नाम बताया था, उनका सारे डिटेल्स है मैं आपको दे दूंगी। आप उनको पूछिए जब आपका bangladesh का सैलरी कितनी थी, एक लाख लगभग मैं जितनी जानती हूँ एक लाख आ, मतलब पच्चीस हजार ऐसे ही कुछ है, मतलब मैं जितनी जानती हूँ, मैं पूरा जानकारी नहीं है, बट इतनी मिलती है, इससे कम ही मिलेगी, ज्यादा नहीं है। तो आप उनको पूछिए जब आप जिस क्वार्टर में रहती थी उसका ही तो अस्सी हजार टका भाड़ा ही था, और इलेक्ट्रिसिटी बिल दे के तीस हजार आपको ऐसे ही मंथली देना पड़ती है।
क्या वहां पर उन्होंने आपके लिए कोई घर खरीदा था?
नहीं, ये झूठ है, ये मेरा पापा ने दिया था, वो तो उसके वजह से ही मेरे को शादी किया है।
अच्छा,
हाँ, वो सारे सारे के सारे झूठ बोल रही है। वो जो बोल रही है आप उनको पूछिए, जब आपका बैंक अकाउंट स्टेटमेंट दीजिए, इस लड़की का बैंक अकाउंट, मैंने मेरा बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट दूंगी, उनका बैंक अकाउंट से मेरे बैंक अकाउंट में कोई पैसा बा कैसे उसका परिवार से कहीं से भी गया है तो आपको जो बोलेंगे मैं मान लूंगी। आप उनको स्टेटमेंट देने के लिए बोलिए।
कह रहे कि पूरे परिवार ने, sonia के परिवार ने जो है पूरी प्लानिंग के तहत उन्हें फंसाया है।
आप एक बात बताइए, उनका उम्र देखिए 47 है, अब मेरा 30 है। आप उनको ये बोलिए तुम सौ सौ लोगों को दिन में मेंटेन करती हो, तुम एक डीजीएम हो, सर्विस का हेड हो, तो तुमको कैसे ट्रैप में ले लिया भाई? आप उनको जाके पूछिए ना कैसे ले लिया, प्रूफ दे दो कैसे ले लिया। सारा सर वो झूठ बोल रहे है, बहुत ज्यादा झूठ बोल रही है, बहुत ज्यादा। आप असली खबर निकाल लीजिए।
एक सवाल और कि क्या उनकी पत्नी जब वहां पर आई थी तो आप लोगों ने उनको घर से बाहर निकाला था, ऐसा आरोप लगा रहे हैं वो?
हाँ, उनका जो पत्नी है रचना शर्मा, मैंने डीसीपी मैम को उसका सारे प्रूफ दिया है। उन्होंने जाके bangladesh मेरा घर का जितनी भी सामान थी, मेरा सोना चांदी, मेरा हस्बैंड ने मेरे को जितनी गोल्ड गिफ्ट किया था, सारे लेकर आ चुकी है। और वो तो ठीक है, एक बार गया है, दूसरी बार जाके उन्होंने क्या किया, मेरा जो छोटा मासूम बच्चा है हमारा, उसको एक टोटका फोटका किया है, मतलब जो जैसे जादू टूना होती है ना, उसका भी सारे प्रूफ है मेरे पास। उन्हें पूरे घर में किया है। मैं और मेरा बच्चा दोनों ही बीमार पड़ गया था। और एक दूसरी यह है, वो एक गवर्नमेंट टीचर होके चार चार बार bangladesh में, एक बार जाके पंद्रह दिन, एक बार जाके दस दिन, एक बार जाके बीस दिन कैसे रहा था, उसका पासपोर्ट पे सारे प्रूफ है। उन्होंने जाके bangladesh जाके ये सब कांड करके आया है।
क्या उनके घर में रहते थे जहां पर आप वो रहती थी या कोई दूसरे?
हाँ, मैं, मैं नहीं, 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 उसको पहले जब रचना शर्मा गया है, उनको रखा दूसरी घर में, लक्ष्मण सिंह के घर में। मैं थी मेरा हस्बैंड के साथ, अ, कंपनी क्वार्टर में, वसुंधरा में, अलग घर में उसको रखा है। उसका बच्चा भी गया है, वो बच्चा को साथ भी मेरे को पति ने मिला दिया है, बच्चों को मैंने शॉपिंग करा दिया है, उसके पास साथ में मेरा फोटो है, आप देख सकती है।
अब आप यहाँ पर लगातार पुलिस और कोर्ट के चक्कर लगा रही हैं, कहाँ आपको लग रहा है कि किस तरह से कैसे आपको न्याय चाहिए? अब
नहीं नहीं, मुझे, मुझे तो नहीं चाहिए, मेरा हक चाहिए, मेरा बच्चा का हक चाहिए। मैं सच हूँ, मेरे को न्याय जरूर मिलेगी।
उनका ये कहना है कि उन्होंने bangladesh के कानून के मुताबिक वहां पर डिवोर्स फाइल कर दिया आपकी।
आप एक बात बताइए, मैं आया तीन अगस्त, इससे पहले कहा थी, अब इससे पहले वो कहा थी, ये झूठ है। वो जो डिवोर्स फाइल किया है ना, सरासर झूठ है। आप उनका पासपोर्ट चेक करिए, उसका इमिग्रेशन चेक करिए, क्योंकि वो कुछ भी कर सकते हो, वो एक नंबर का झूठा है, फ्रॉड है। क्योंकि वो जो अब या दिखा रही है ना, आप ऐसे भी तो कंप्यूटर से आप एक डिवोर्स फाइल आप या कर सकती है, किसी को दे के भी कर सकती है। आप उनका पूरा जांच करिए, उनका पासपोर्ट देखिए, इमिग्रेशन देखिए, उसके बाद इस बारे में बात करूंगी।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो sonia akhtar का कहना है कि उन्हें न्याय चाहिए और इसीलिए वो bangladesh से हिंदुस्तान पहुंची है। कैमरामैन नसीब सिंह के साथ दीपक बिष्ट, News18 इंडिया, नोएडा। जिस अवैध तरीके से पाकिस्तानी महिला seema haider ग्रेटर नोएडा के रबूपुरा में आई थी और वहां पर सचिन पर उसने प्यार का दावा किया था, उसी तरीके से यहां पर अवैध रूप से तो नहीं आई, लेकिन वैध रूप से वीजा लेकर bangladesh की sonia akhtar पहुंची है। और नोएडा के ही एक शख्स जो bangladesh में नौकरी करते थे, उनके पास शादी का दबाव या फिर यूं कहें कि शादी का दावा करके एक बच्चे के साथ वो यहां पर पहुंची है। और जो saurabhkant tiwari हैं उनके ऊपर आरोप लगाए गए हैं। इस वक्त बात करने के लिए saurabhkant tiwari हमारे साथ हैं कि जो आरोप उनके ऊपर लगाए जा रहे हैं उनमें कितनी सच्चाई है।
सर, इन आरोपों में जो लगाए जा रहे हैं कोई भी रत्ती मात्र ज़्यादा सच्चाई नहीं है। मैं पहले भी कह सकता हूँ, एक ये वेल प्लान ट्रैप था मेरे लिए, जो अच्छी तरह से बिछाया गया और उसको एग्जीक्यूट भी किया गया और आज भी किया जा रहा है। अगर आप इस रिश्ते की क्रोनोलॉजी समझें या लाइफलाइन समझें सर, पंद्रह महीने निकले थे, सारी ची-, मतलब पहले पाँच या छः महीने में सारी चीज़ें मुझे उजागर हो गई थी और पंद्रह महीने में ये चीज़ें क्लियर हो गई थी कि इसका मोटिव कोई शायद वो नहीं है, कोई प्रेम प्रसंग नहीं है, पैसा लेना है और ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन कराना है।
तिवारी जी, ये बताइए, जिस तरीके से आपने बताया कि 2021 में वो आपके संपर्क में आई थी, तो शुरुआती दौर में अगर कोई पराई महिला अगर किसी के संपर्क में आती है तो उसके तेवरों को आपने समझना होगा, लेकिन आप समझे नहीं या उसके जाल में ट्रैप में फंस गए।
सर, जब ये शुरू में मिली फरवरी, मार्च और अप्रैल, एक अलग तरह का रूप था और अप्रैल के बाद एक कट्टरवाद का एक रियल जो चेहरा था वो सामने आया। शुरू में जब ये आया करती थी तो इनको पार्टीज़ का काफ़ी शौक है, लेट नाइट पार्टीज़ हुआ करती थी। मैं अकेला रहता था, मेरे कुछ दोस्त भी थे, तो लेट नाइट पार्टीज़ हुआ थी, खाना होता था, पीना होता था और धीरे धीरे ये वहाँ रुकना भी इन्होंने शुरू किया। और एक जैसे मैंने बोला एक एक प्लान था, उस प्लान के तहत जैसे ये आई, बात करी, लेट नाइट कॉल कर रही हैं तो उनकी बहनें हैं, बहन के बच्चे भी बात कर रहे हैं, कौन करता है ऐसा, ठीक है। फिर जब धीरे धीरे इन्होंने अपनी <clears throat> इंटीमेसी मेरे साथ में बढ़ाई, कॉम्प्रोमाइज़ कंडीशंस में कुछ फ़ोटोज़ लिए, पहले तो उन्होंने उससे मेरे को ट्राई किया ब्लैकमेल करने का, मैं उसको रिफ्यूज़ करता रहा, मैंने कहा ऐसा कुछ नहीं है, जो तुमको करना है कीजिए। फिर पूरा का पूरा परिवार एक दिन मेरे घर पे आ धमकता है। मेरा पासपोर्ट इनको मालूम था, घर में आती थी तो चीज़ें कहाँ हैं, धीरे धीरे मेरे पासपोर्ट गायब हुआ और उसी दिन मुझे मालूम पड़ा कि मेरा पासपोर्ट नहीं है। और ये जब आती हैं तो घर में 12 से 13 लोग आते हैं, उसमें कुछ काजी भी रहते हैं, इनके परिवार के लोग भी रहते हैं और क्लियर एक पेपर रखा जाता है, बोला इस पर साइन करो। मैंने ये पेपर है क्या? बोला साइन करो। मैंने कहा क्यों साइन करूँ मैं? तो बोला ये तुमने हमारी देश की महिला के साथ एक गलत व्यवहार किया है, ये किया है, हम आपको झूठे चार्जेस में फ्रेम कर देंगे, कभी इंडिया नहीं जा पाओगे।
किसने कहा था ये सब?
ये सब चीज़ें इनके जो परिवार के साथ थे, इनके मित्र थे और कुछ संगठन के लोग थे सर, मेरे को उनका नाम ढंग से याद नहीं आ रहा, पर कुछ संगठन के लोग थे उनके साथ में। तो एक मैंने पेपर साइन किया, बाद में जाके मुझे मालूम पड़ा है वो एक धर्म परिवर्तन का पेपर था। आज ये क्लेम कर रही है कि मैंने अपना धर्म परिवर्तन किया। अरे मैं क्यों धर्म अपना धर्म परिवर्तन करूंगा जिसकी मुझे ए बी सी डी नहीं मालूम, मैं उस धर्म को क्यों परिवर्तन करूंगा?
जब sonia, हाँ
मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ, ब्राह्मण परकुल से बिलोंग करता हूँ, इन्हीं संस्कारों के साथ बड़ा हुआ, तो मैं जिस धर्म का मुझे ये भी नहीं मालूम, मैं उसको क्यों चेंज करूंगा? अगर ठीक है, मेरे को अगर इनसे शादी करनी होती तो मैं इनका धर्म चेंज कराता। तो इस चीज़ को समझिए, इन्होंने ज़बरदस्ती मुझे कराया है, क्योंकि जिस दिन वो पेपर साइन हुआ था वहाँ पे लोगों ने बोला था जो भी थे कि आपके परिवार को तो जन्नत यहीं मिल गई। इसका मतलब मुझे अभी समझ नहीं आया, पर लेटर ऑन मुझे ये चीज़ें समझ आई। उसके बाद कुछ बंगला के कागज़ साइन कराए गए, कुछ रजिस्टर थे। जिस आदमी को बंगला नहीं पढ़नी आती हो वो क्या क्या पढ़ेगा, क्या साइन करेगा?
आपने बताया कि आपसे साइन करवाए गए, ये साइन कोई क्या दबाव में कैसे करा सकता है? क्योंकि आप भी अधिकारी थे वहाँ पर, एक रेपुटेटेड कंपनी में आप वहाँ पर जॉब कर रहे थे, तो आपको जबरन ये सब करवाया गया, पुलिस के पास आप जा सकते थे?
सर, मैं पुलिस के पास जा सकता था। जब इनिशियली जब इनके जो सारे समुदाय के लोग वहाँ पे थे तो उन्होंने क्लियर कट मेरे को बोला था आपको झूठे चार्जेसों में फ्रेम करा देंगे, और कभी भी bangladesh से आप बाहर नहीं निकल पाओगे। तो वो एक दबाव मेरे मानस में एक तरह से मैं आ गया उस प्रेशर में, मैंने हाँ ऐसा हो सकता है, क्योंकि bangladesh में ये हो सकता है, क्योंकि इनके जो समाज इनका वहाँ है, इनके सारे कनेक्शंस वहाँ पे हैं, इनके संगठन काफ़ी स्ट्रांग थे, वकील थे, पुलिस थी, सब इनके साथ में थे। तो एक ये पूरी टीम की तरह काम करते थे ये लोग। मतलब अगर घर में देखेंगे तो डेली कोई ना कोई आया ही करता था, और जब भी मुझे प्रेशराइज किया जाता था तो काफ़ी लोग आते थे, मार पिटाई में भी काफ़ी लोग शामिल रहते थे। तो मैं एक सिर्फ उनके लिए एक साधन था पैसा देने के लिए, और उससे, उससे ज़्यादा कुछ नहीं था।
शुरू शुरुआती दौर में आपने बताया कि आपको वो आपने जो दावा किया है, आरोप लगाया कि वो मुझे फ़ोन करती थी, प्रेशर करती थी कि मिल लो आपका प्रोडक्ट को लेकर, तो आपको उसी वक्त संभल जाना चाहिए था, तो अब आप क्यों नहीं संभले, फिर आगे क्यों बढ़े आप?
सर मैं आगे बढ़ा नहीं, <clears throat> मैं बिल्कुल आगे नहीं बढ़ा, मैंने बिल्कुल रोक दिया उनसे। पर बार बार फ़ोन करना, फोटोज़ भेजना, फिर ऑल ऑफ सडन एक दिन घर में ही आ जाना, ऑल ऑफ सडन एक दिन घर में ही आ जाना, फिर धीरे धीरे अपने परिवार के लोगों को ले आना। तो इस तरह से मैंने कई बार कोशिश की, ऐसा नहीं कि मत आओ, बस इग्नोर भी किया, पर वो बार बार चीज़ें की गई, बार बार प्रयास किए गए। और जब कोई आदमी घर तक पहुंच गया, आप अपने परिवार के लोगों को ला रहे हो, तो उस तरह से एक चीज़ें उन्होंने फ्रेंडली करने की कोशिश की, तो उसके जरिए से
आपको लगता है कि कहीं ना कहीं गलती आपकी रही है, क्योंकि उसके बाद उन्होंने दबाव बनाना शुरू किया था?
गलती बिल्कुल रही है सर। आई मतलब गलती मुझसे करवाई गई, गलती है मेरी, मैं भी वहाँ पे था, मैं भी सही समय पे आवाज़ उठा सकता था, पर हाँ किसी दबाव के कारण जो कि मेरे पे अच्छी तरह से क्रिएट किया गया वहाँ पे लोकल बॉडीज़ के द्वारा, तो मैं नहीं कंप्लेन कर पाया।
जिस तरह की आपने बताया कि कुछ ऐसे फ़ोटोज़ उन्होंने दिखाए आपको, क्योंकि जो समाज में नहीं आने चाहिए थे, और शायद उन फ़ोटोज़ को अगर आप नहीं खिंचवाते तो शायद आप इस पूरे दंगल में नहीं फंस पाते।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल आपने सही समझा, अगर उन फोटो में नहीं, मतलब वो कॉम्प्रोमाइज़ फोटोज़ नहीं होते और तो शायद चीज़ें और बेहतर हो सकती थी।
हम्म। तो अब पुलिस के पास आप यहाँ पर जा रही हैं, उन्होंने पुलिस के पास आरोप लगाया कि आप उनके पति हैं, आप उनके बच्चे के पिता हैं, आप उन्हें छोड़ कर आए हैं, तो ऐसी स्थिति में आपने नोएडा पुलिस को क्या स्टेटमेंट दिया?
सर एक चीज़ समझिए आप, ये महिलाएं हैं, इनसे मेरी बात हुई थी, ये sonia haider से काफ़ी प्रभावित हैं, ठीक है, जो अभी पाकिस्तानी जो seema haider हैं, जो उनसे काफ़ी प्रभावित हैं।
सीमा है।
इन्होंने बोला भी था मैं इंडिया आऊँगी और मैं उसी प्लेट उसी उस पर काम करूँगी। अगर आप देखिए इनकी जो रणनीति है या जो भी प्लानिंग है वो उसी तरह से एग्जीक्यूट कर रही हैं। आज आप देखिए सर, पंद्रह महीने में हर चीज़ एक वेल प्लान्ड प्रूफ है उनके पास में, सारे सॉलिड प्रूफ्स वो दे रही हैं, सारे फोटोज़ दे रही हैं। कौन इकट्ठे करता है सर ये सब चीज़ें? एक जगह आप एक प्लानिंग कर रहे हैं तो ये चीज़ें मैंने नोएडा पुलिस को भी समझाने की कोशिश की, मैंने अपना पक्ष भी रखा कि मेरे साथ ये सब चीज़ें ज़बरदस्ती हुई। जैसे एक आपके मन में भी विश्वास होगा कि एक आदमी के साथ ज़बरदस्ती कैसे हो सकती है, मुझे सही समय पे कंप्लेन करनी चाहिए, मैं एक पुरुष हूँ, पुरुष के चलते सर मेरे ऊपर मुझे ऑलरेडी अपराधी मान लिया गया है, देश के मीडिया के द्वारा, देश के लोगों के द्वारा जो भी है, पुलिस एक अपराधी मान लिया गया क्योंकि मैं एक पुरुष हूँ। पर उन हालातों को कोई नहीं समझ रहा है। उन हालातों को वो लोग समझ सकते हैं जो उन देशों में काम कर रहे हैं। आप हमारे भारत जैसा लीनियंट कानून हर जगह नहीं है। जो भी हमारे यहाँ सबको इक्वलिटी का दर्जा है, पर आप वहाँ जाइए वहाँ इक्वलिटी का दर्जा नहीं है। तो सर्कमटेंसेस को कोई समझने को तैयार नहीं है, because circumstances can not be use as evidence. तो ये चीज़ मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ सर पुलिस को, पर अभी तक मेरा तो जो मैंने पक्ष रखा गया कहीं सामने आया नहीं है सर। तो मेरी तो यही अपील है कि चीज़ों को ट्रांसपेरेंट तरीके से देखा जाए। ये नहीं कि मैं एक आदमी हूँ तो मैं गलती कर सकता हूँ, वो एक औरत है तो गलती नहीं कर सकती है। और उसको कुछ ना कुछ सपोर्ट है सर, जिसके तहत सपोर्ट सिस्टम के तहत वो यहाँ पे काम कर रही है।
Sonia Akhtar यहाँ पर पहुंची हैं तो उन्होंने ये दावा किया है कि आपने उनके साथ शादी करी, आपने बोला कि दबाव से शादी हुई, उन्होंने पुलिस के सामने ये स्टेटमेंट दिया कि वो बच्चा आपका है, आपने बोला कि कुछ ऐसी स्थितियां थी जिसकी वजह से बच्चा हुआ। अब बच्चे को लीगली अधिकार जो दिलवाने के लिए उसकी आड़ में भी वो आ सकती हैं यहाँ पर।
हंड्रेड परसेंट प्लान यही है सर, प्लान यही है और यही इसी थ्योरी पे काम हो रहा है सर। कहना नहीं चाहिए, बच्चे को एक तरह से टूल के तरह यूज़ किया जा रहा है। और कल उन्होंने एक धर्म पे भी एक टिप्पणी दी है कि दोनों धर्मों को मैं यूज़ कर रहा हूँ। वो मेरे धर्म के बारे में बोलने वाली कौन होती हैं? मैंने सिर्फ आज तक ये बोला कि मेरा ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन कराया गया।
हम्म, लेकिन जिस तरह से वो बच्चा लेकर आई हैं, बच्चे को तो जो राइट्स मिलेंगे उस राइट्स के आधार पर वो यहाँ पर दावा कर रही हैं।
सर देखिए, कानूनी रूप से जो चीज़ें होंगी ना वो मैं करने को तैयार हूँ और उसको मैं मानूंगा। उससे आप नहीं भाग सकते, चाहे वो भारत का कानून हो चाहे वो bangladesh का कानून हो।
हम्म,
मैंने जो चीज़ें घटना हुई है सारी bangladesh में हुई है, तो जो आज जो भी प्रमाण वो दे रही हैं वो bangladesh के दे रही हैं। हिंदुस्तान में उनकी क्या एंट्री है? कुछ नहीं है। मैंने एक डिवोर्स का केस फाइल किया है सर, जो विचाराधीन है। उसका जो डिसीजन आएगा वो मान्य होगा। अगर मैं उसको नहीं मानता हूँ then I am a defaulter, उसमें मेरे कंप्लेन कीजिए।
हम्म।
अगर अगर इंडिया में भी कोई कानूनी रूप से है तो मैं करने के लिए तैयार हूँ।
सीमा, हाँ, Seema Haider को लेकर किस तरह की बातें आपके बीच में, इन दोनों के बीच में हुई आप?
जब ये Seema Haider का प्रकरण हुआ तो ये एक्चुअली कुछ लोगों के संपर्क में थी जो मेरे भी संपर्क में थे।
हम्म,
तो उन्होंने उन लोगों से सीधा ये बोला था कि मैं इंडिया जाऊंगी और Seema Haider के रोल पे मैं काम करूंगी। पुलिस प्रशासन वहाँ काफ़ी इन चीज़ों को सुनता है और बुरा मत मानिए आप मीडिया से हैं, बोले मीडिया इन चीज़ों को काफ़ी हाईलाइट करके दिखाता है और एक प्रेशर क्रिएट करूंगी।
हम्म,
अगर मेरी बात नहीं मानता है वो, जो मैं पैसे मांग रही नहीं देती, तो मैं उसी मॉडल पे काम करूंगी। और ये बात उन्होंने मुझे भी शेयर की थी।
हम्म। कुछ ऐसी जानकारियां आपको मिली हैं जो उनके साथ कोई उनके दोस्त या उनके जानने वाले भी हो?
हाँ, उनके एक बहुत अच्छे मित्र हुआ करते थे जिनसे अगर आप देखेंगे तो ये तीन बहनें हैं, इनने ये बीच वाली इन्होंने शादी नहीं की थी। इनका एक कोई दोस्त थे जिनसे ये शादी करनी चाहती थी, शायद वो एक ड्रग एंड आर्म्स एक्ट के अंदर अभी bangladesh जेल के अंदर हैं।
हम्म।
जो नाम जानता था, उन्होंने एक बातचीत के दौरान नाम बताया था, कोई बाबू करके नाम बताया था।
तो आप जानते थे उन्हें? अच्छा, फिर क्या वो उनके साथ क्या हुआ उनके?
ये जो मुझे लास्ट मालूम पड़ा कि वो जेल में है, उनको सजा हो रखी है, तो वही है।
कितने समय पहले की बात है ये जब जानकारी?
ये मुझे जानकारी सर, मतलब आप ये बोले मई या जून के दौरान ही जब ये बात कर रही थी किसी से, तो उसी दौरान मैंने सुना, फिर मैंने इनसे पूछा तो इन्होंने मुझे बताया हाँ ऐसा ऐसा था।
ये मतलब दावे के साथ आप कह सकते हैं कि उन्होंने ऐसा कहा था?
हाँ बिल्कुल, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, मैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट दावे के साथ कह सकता
तो आपने उस दोस्त का जिक्र कभी किया था इनके साथ?
हूँ। नहीं, शुरू में जब जिक्र किया तो इनको कोई बहुत ज़्यादा अच्छा लगा नहीं, तो फिर बात करी नहीं मैंने इस बारे में ज़्यादा।
क्या कुछ ऐसे उनके नज़दीकी थी, फैमिली वगैरह मेंबर था या कोई?
हाँ, उनके पूरा परिवार उनको जानता है, उनके परिवार का आना जाना था, ये भी इन्होंने बताया था, उनकी शादी भी होने वाली थी, ये भी बताया था।
अच्छा, उसके बाद नहीं हुई।
उसके बाद शादी नहीं हुई, शायद वो जेल वगैरह में चले गए तो शादी नहीं हो पाई उनकी।
आखिरी सवाल यह है कि नोएडा पुलिस के साथ लगातार उनका भी जो बयान दर्ज किए गए हैं, आपके भी बयान दर्ज किए गए हैं, अब पुलिस का क्या रुख है?
सर, पुलिस ने जो लास्ट है वो अपनी कार्रवाई कर रहे हैं, अपने हिसाब से चीज़ों को ट्रैक कर रहे हैं। मेरा जो पक्ष था वो सुन चुके हैं, क्योंकि ये जो मीडिया में आने से पहले ही कई बार मैं अपने बयान दे चुका हूँ, मैं अपनी कंप्लेंट दे चुका हूँ, तो ये सब है सर।
अब कोई आखिरी आपका पड़ाव, जब कुछ ऐसा करना चाहते हैं क्या कोर्ट के सामने या पुलिस के सामने आप जाना चाहते हैं, कोई दलील अपनी तरफ से देना चाहते हैं?
सर, मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, मैं जो पहले भी आपके चैनल से भी कर रहा हूँ, पहले भी बोल चुका हूँ, इसको पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ देखा जाए। एक महिला है या बच्चा है तो सिंपैथी होनी चाहिए, पर फैक्ट्स पे भी ध्यान देना चाहिए। एक महिला यहाँ आ रही है, सुनियोजित तरीके से सारी चीज़ें एक के बाद एक रख रही हैं, पूरी टूल किट है और कोई ना कोई इनके साथ बैक हैंड सपोर्ट है।
कोई कंप्लेंट आप कोर्ट की तरफ जाना चाहते हैं लेकर अभी?
सर, मैं मेरे इसमें मेरे वकील हैं जिनके थ्रू मेरी बातचीत चल रही है, तो उनकी सलाह के अनुसार मैं आगे बढ़ूंगा।
किस तरह की कोई कंप्लेंट वगैरह ले जाएंगे?
मतलब मैंने उनसे अपने वकील साहब से बात किया, उन्होंने मेरी एक कंप्लेंट भेजी थी पुलिस को, तो कल मेरी उनसे मुलाकात हुई थी, तो वो आज मुझे बताने वाले हैं कि नेक्स्ट स्टेप क्या करना है।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो saurabhkant tiwari जो bangladesh से आई हुई sonia akhtar के खिलाफ कोई कंप्लेंट देना चाहते हैं, उसमें क्या कुछ रहेगा ये अपने वकील के जरिए वो कोर्ट तक पहुंचेंगे। पाकिस्तानी महिला seema haider की तरह bangladesh से sonia akhtar भी भारत पहुंची है। sonia akhtar ने दावा किया है कि उनके पति भारत के नोएडा में रहते हैं और नोएडा में वो पहुंची है, जहां पर इस वक्त बात करने के लिए News18 इंडिया पर खास बातचीत के लिए वो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि आखिर क्या ये पूरा मामला है और कब उनकी मुलाकात हुई। sonia जी, ये पूरा बताइए प्रकरण।
जी, मेरा नाम Sonia Akhtar है, मैं bangladesh से आया हूँ, मैं ढाका में रहने वाला हूँ। तो मेरा जो हस्बैंड है saurabhkant tiwari, वो इंडिया का है। उनसे मेरा मुलाकात हुई। वो दरअसल वो bangladesh में जॉब किया छः साल, सिक्स ईयर उन्होंने जॉब किया bangladesh पे, कल्टीमेक्स एनर्जी bangladesh प्राइवेट लिमिटेड में, उसमें डीजीएम थी वो सर्विस का। तो उनके साथ मेरा मुलाकात हुआ। मैं मैं भी किसी और कंपनी में जॉब किया bangladesh पे, मैं तो बांग्लादेशी हूँ। तो उस कंपनी के थ्रू से मेरा एमडी ने उनके कंपनी मेरे को भेजा था जे या करने के लिए, हमारा जो प्रोडक्ट है केमिकल वगैरह इसको सेल करने के लिए। तो मैं गया था उनके कंपनी जो ओनर है जॉन सर से मिलने और उनसे मिलने के लिए। तो एक दिन मिल नहीं पाया, दूसरे दिन मेरा जो हस्बैंड है saurabhkant tiwari से मैं मिली हूँ मीटिंग पे। उसके बाद तो मीटिंग तो हुआ है, उसके बाद उन्होंने मेरे को प्रपोजल किया डायरेक्टली, जा तुम मेरे को शादी करोगी। मैंने बोला सर आप तो मेरे से उम्र में भी बड़ा है, पोजीशन में भी बहुत आ, बड़ा है, तो और धर्म भी आपका चेंज है, ये नहीं हो सकती है। फिर बोला मैं धर्म चेंज कर दूंगी तो तुम मेरे से शादी करोगी। तो आ, मैंने बोला करके तो दिखाया, मैं ऐसे ही बोला था। फिर उन्होंने, मुझे नहीं पता था जो उन्होंने धर्म चेंज कर देगी। फिर उन्होंने 11 अप्रैल 2021 में उन्होंने bangladesh कोर्ट पे जाकर एकदम लीगल तरीके से उनका जो पासपोर्ट है उनको दे के, तो उन्होंने उनका खुद का धर्म हिंदू से मुस्लिम बना है। उसका एफिडेविट है मेरे पास, प्रूफ है, सब कुछ है। उसके बाद तेरह अप्रैल में उन्होंने गया अगरतला बॉर्डर पे जाके जो शादी से पहले अंगूठी, नोज पिन, जो कान का दुल है, झुमका उन्होंने लेके आया। उसके बाद 14 अप्रैल 2021 में मेरा शादी हुआ है, निकाह हुआ है बाइतुल मुकर्रम मस्जिद, bangladesh में जो सबसे बड़ा मस्जिद है बाइतुल मुकर्रम में, जो bangladesh मुस्लिम धर्म अनुसार जो निकाह होती है, तो उस धर्म अनुसार मेरा निकाह हुआ है, शादी हुआ है। उसके बाद मैं आ, उनके साथ उनका जो कंपनी क्वार्टर है वसुंधरा में ढाका, उसमें रहती थी एक साथ।
अच्छा।
हाँ, उसके बाद उन्होंने क्या है, मेरा हमारा तो बहुत अच्छे से चलती थी। मेरा जो बच्चा है एक, हम दोनों का एक बेटा है, 20 अप्रैल 2022 में उसका पैदा हुआ है। उन्होंने क्या है, उनका जो पहला इधर का जो बीवी है, बच्चा है, फैमिली है, उन्होंने छुपाया मेरे से, धोखे से शादी किया है। पहले बताया जो उनका पत्नी मर चुकी है, किसी को मत बताना। उसके बाद जब मैं प्रेग्नेंट हूँ तब उन्होंने बता रही है चार महीने बाद, जब उनका एक बीबी है, दो बच्चा भी है, वो भी जिंदा है। फिर भी उन्होंने झूठ बोला है। बोल रही है जो उनका बीबी के साथ उनका कोई फिजिकल रिलेशन नहीं होती है, उनका बीबी के साथ उनका कोई अच्छा रिलेशन नहीं है, जस्ट बीबी है बस, उनका दो बेटा भी है। उस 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 टाइम पे हम दोनों का बहुत ज्यादा लड़ाई हो गया था। फिर मेरे को बता रही है आप तो तू प्रेग्नेंट है, मुस्लिम है, तेरा शादी हो चुकी है, अब तो तू मेरे को छोड़ के नहीं जा सकती है। उसके बाद मेरे को बहुत समझाया, उसके बाद ठीक है मैंने मान लिया। फिर वह हम दोनों एक साथ में थी, हमारा एक बेटा हुआ है।
तब भी वो मेरे साथ थी। सात महीने का इस बच्चे को छोड़ के 24 दिसंबर 2022 में उन्होंने हम दोनों को धोखा दे के चलाया इंडिया वापस।
अच्छा, उसके बाद कैसे आपका संपर्क फिर इनसे हुआ?
हाँ हाँ, उसके बाद मैंने बहुत कांटेक्ट करने का कोशिश किया। जब भी फ़ोन करती हूँ उनका फ़ोन, जो रचना शर्मा है उनका बीबी फ़ोन उठाती है, बहुत गाली देती है। मेरे पास बहुत सारा चैटिंग है, वो देखेंगे किस तरह का फोटो भेज के मेरे को बोल रहे हैं लेटेस्ट देख, जिसमें उसका हस्बैंड उसको पप्पी कर रही है, मतलब मेरे को जेलासी कराने के लिए ये सब किया है उन्होंने। तो उसके बाद मैंने बहुत कोशिश किया उनसे बात करने का, वो मेरे को बहुत थ्रेट किया है। उसका पत्नी बोल रही है जो नहीं जाएगी। मैं कंपनी क्वार्टर में थी, तब तक मैं कंपनी क्वार्टर में ही हूँ। उसके बाद जो कंपनी से मेरे को नोटिस आया है जब कंपनी क्वार्टर छोड़ दो। मैंने बोला क्यों? क्योंकि आपका पति का कोई नौकरी नहीं है, खत्म है, वो bangladesh से जा चुकी है, वो कभी bangladesh में नहीं आएगी। तब तो मेरा क्या, तब मैं क्या करूं? मैं तो उस टाइम पे इतना टूट चुकी थी, मैं फैमिली को बता दिया ये प्रॉब्लम हो रही है। फिर मैं, मैं फरीदपुर चला गया इस घर छोड़ के बच्चा को लेके। उसके बाद उन्होंने क्या किया, मेरे से तो कोई कांटेक्ट नहीं किया। मैंने पूछा, बोला मैं एक महीने बाद आ जाऊंगी, दो महीने बाद आ जाऊंगी। मैं जस्ट मेरे को घुमाया, दो तीन महीने घुमाने के बाद एक, एक मई में मैं इंडिया में आया हूँ उनसे मिलने के लिए। सीधा एयरपोर्ट से कार बुक करके मैं उनके घर, जो मेरे को नोएडा का पता था, नोएडा में आ चुकी हूँ शिवालिका होम्स में। तो तब लगभग रात बारह बज गया है। उन्होंने क्या है, पहले से ही गार्ड को मना कर दिया, bangladeshi कोई आएगी तो घुसने मत देना। उसके बाद उन्होंने घर से उधर, मैं फिर भी मैं गाड़ी लेके अंदर गया। अंदर जाने के बाद उन्होंने मेरे को धक्का मार के उधर से बाहर कर दिया, मेरे को बहुत टॉर्चर किया है। उसके बाद उन्होंने, मैं टैक्सी वाला का जो नंबर था उनसे मैंने उनको फोन किया था, तो टैक्सी वाला को नंबर के उन्होंने, उनका जो बीबी है रचना शर्मा, और उन्होंने क्या किया जो टैक्सी वाला को जो उनको जाके तू कोई सुनसान जगह में छोड़ दे, कहे तू रेफ कर दे, कुछ भी कर ले, बेच दे, दिल्ली में लेके उसको बेच दे, कुछ भी कर ले तू उसके साथ। दो घंटा मेरे को सड़क पे घुमाया। जब मैं नोएडा के जो रेडिसन ब्लू है उसके आप लोग जाके उधर भी पता कर सकती है, रेडिसन ब्लू के साइड से जा रही हूँ, तब रेडिसन ब्लू मैंने चिल्लाया, रेडिसन ब्लू वाला ने उस गाड़ी को रोक के मेरे को उधर उतराया। उसके बाद उन्होंने क्या किया, मेरे को bangladesh में कांटेक्ट कराने के मैंने फोन को वाईफाई से कनेक्ट कर दिया। मैंने बच्चा छोड़ के आया था bangladesh में, मैंने कांटेक्ट कर लिया। उसके बाद उन्होंने बोला आप मैडम आप रोए मत, घबराए मत, आप बैठ जाइए, इधर तो कमरा नहीं है, हम लोग कहीं आपके पास पैसा है? मैंने बोला हाँ। क्या रुक सकती है होटल पे? मैंने हाँ रुक सकती हूँ, तो आपको मैं एक कमरा बुक कर देती हूँ। तो उन्होंने उधर से फोन करके क्राउन प्लाजा जो है सूरजपुर थाने के आसपास, वो क्राउन प्लाजा में ना उन्होंने एक कमरा बुक कर दिया दो सौ एक नंबर रूम पे। उसके बाद उन्होंने वो क्राउन प्लाजा का जो गाड़ी है जाके मेरे को रेडिसन से लेकर आया रात दो बजे।
उस वक्त आपका बच्चा तो वो वहाँ,
हाँ, bangladesh में मेरा मम्मी के, मेरा बहन के पास मैंने छोड़ के आया था, मेरा दूध पीते हुए बच्चा को छोड़ के आया था।
ये, ये मई की बात बता रही है, इसी साल।
हाँ, मैं के, हाँ इसी साल मैं तो तीन महीने हो चुकी है।
हम्म।
उसके बाद उनके मैंने कांटेक्ट किया सुबह जे आ, मैं तो मैं क्या करूं, आप मेरे से मिलो। तो रचना शर्मा बोल रहे तू पति का ढूंढ लेंगे तेरा, वो बहुत सारा मेरे रेंडी मेंडी करके बहुत सारा गाली दिया जो हिंदी में आती है, बहुत सारा। उनका भाई को भी मैंने फोन किया था, सौरभ कांत तिवारी का जो भाई है सुनील कांत तिवारी जी को मैंने एयरपोर्ट से ही फोन कर दिया, टैक्सीला का नंबर से, उन्होंने भी मेरे को बहुत धमकाया।
उन्होंने बहुत रफ बिहेव किया मेरे से, मतलब इतनी धमकाया, बहुत कुछ बोल रही है, मतलब मेरा फैमिली कैसा है, मतलब इतनी मेरे ऊपर मतलब गलत एग्जाम दे रही है, तेरा फैमिली कैसे है, तो इस तरह से तू किसी को शादी कर लिया, मतलब इस तरह से तू किसी को से या कर लिया, मिस्टर तरफ से शादी कर लिया तो आप सबको तो पता है शादी कर लिया है, तो इसमें क्या गलती है। तो उन्होंने मेरे को बहुत मतलब मेंटली टॉर्चर किया। उसके बाद मेरे पति तो उधर से भाग गया शिवालिका होम से, सूरजपुर थाने वाले को मैंने उधर से चौकी पे गया, चौकी से मेरे को सूरजपुर थाने पे भेज दिया। सूरजपुर थाने वाले जो सर है उन्होंने उनको फोन किया मेरा हस्बैंड को, वो क्या है घुमाया, वो आया नहीं। दो दिन में सूरजपुर थाने पे ही स्टे किया, नाइट स्टे किया। मतलब मैं, मेरा इतनी बुरी हालत हो गया था, मतलब आप तो देख ही रही है अभी मेरा हालत क्या है, और फोटो देखिए मैं क्या से क्या हो गया हूँ, बच्चा लेके इतनी सफर किया। उनके बाद उन लोगों ने दो दिन मेरे को रख के उसको बोला है तू आके मिल एक बार, तो उन्होंने पच्चीस लोग लेके आया है। मेरे को इससे बात तो धमकाया, मेरे को bangladesh में फोन करके बोल रहे उसका लाश जाएगी इधर से, तुम्हारा बेटी को लेके जाओ ना तो लाश जाएगी उसका, इंडिया में उसको मार के इधर ही गाड़ दूंगी, उसको लेके जाओ। बहुत मेरा फैमिली वालों को भी बहुत उन्होंने धमकाया। धमकाने के बाद दो दिन बाद उन्होंने सूरजपुर थाने पे आया। थाने पे आने की एक मीटिंग हुआ है, उधर उसका पत्नी भी आया, ए, तो उसका पत्नी भी मेरे ऊपर हाथ उठा दिया। उधर मैं मेरा हस्बैंड को पैर छुआ था तो उन्होंने हाथ उठा दिया, तो पुलिस थाने वाला ने उनको रोका है। उसके बाद उन्होंने हस्बैंड को पूछा है तो बोल रही है मेरा पत्नी नहीं है, आ, मेरा कोई आ, या बच्चा को डीएनए करो, मतलब उल्टा सीधा बोला है। उसके बाद और सूरजपुर थाने वालों ने उनको बोला है तेरा पत्नी है, लड़की आया है उधर से, ऐसा ऐसा थोड़ी आया है। तो उन लोगों ने एक लिखवात लिखा है, जो मैं sonia akhtar, आ, मेरा हस्बैंड का नाम saurabhkant tiwari है, मैं bangladesh से इंडिया आया हूँ मेरे पति से मिलने के लिए, सूरजपुर थाना से थ्रू से मैंने उनसे मिल लिया है, तो अब मैं खुश हूँ। इसमें एक सिग्नेचर भी लिया है मेरा, मैं उसमें एक लिखवात भी दिया है, मतलब कंप्लेन भी किया, एकदम लिखित कंप्लेन किया मेरा हस्बैंड के नाम पे, जो ऐसा ऐसा मेरे से किया है। तो उन पे वो मेरा हस्बैंड का भी सिग्नेचर है, आप जाके सूरजपुर थाने को भी पूछ सकती है। उनके बाद उन्होंने तो उसके बाद मेरे को रेडिसन में उन्होंने आया है, मेरे को फिर से रेडिसन में या कर दे, उस टाइम के उन्होंने बिल पे किया। तो सात दिन मेरे को घुमाया, इधर दिल्ली से आगरा, आगरा से दिल्ली, ऐसा करके मेरे को घुमाया। घुमाने के बाद मेरे को भेज दे bangladesh. क्या बोल के भेजा है, मैं आ जाऊंगी, मैं आ जाऊंगी, बच्चा का खर्चा पानी दूंगी, तुम लोगों को देखूंगी, मैं तुम्हारा साथ हूँ, मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी। वो बहुत मतलब बहुत झूठ बोला है मेरे से। उस टाइम पे जब मैं या, मतलब एयरपोर्ट में थी, मैंने इतनी रोया था राहुल को फोन करके, उसका एक मामा का लड़का है राहुल, उसको मैंने फोन किया है, जो एक बार उसको फोन उठाने के लिए बोलो तो वो मेरे को फोन करके बोल रही है मैं तू जा, मैं आ जाऊंगी तेरे पास, बट वो नहीं आया। उसके बाद भी वो मेरे को बहुत घुमाया, bangladesh पे भी, भी मेरे ऊपर बहुत टॉर्चर किया उन्होंने, लोग देके पैसा देके खरीद के मेरे को रेप कराने का कोशिश किया मेरे ही घर में। उसके बाद मैंने उनको बहुत बोला है जब कुछ तो करो, मेरे पास कोई पैसा नहीं है, ना खाने का ना बच्चा को देखने का।
अब मेरा भी जिंदगी है, मैं क्या करूं बताओ। आप आ जाओ, सब छोड़ के आ जाओ, नहीं नहीं आना चाहती हूँ तो मैं हम लोगों को बुला लो, मैं क्या करूँ। बोला मैं आ जाऊंगी आ जाऊंगी, ऐसा करके मेरे को घुमाया। उसके बाद वो जानती है, मैंने सूरजपुर थाने पे बोल के गया था जब मैं दो महीने बाद बच्चा लेके आऊंगी। और सूरजपुर थाने वाले ने बोला है जो तू एक काम कर, bangladesh जाके एम्बेसी के थ्रू आ जा, हम लोग तेरा केस ले लूंगी, तेरे को देखूंगी इस मामला को। फिर मैंने आया, आने के बाद भी उनको बोला था, वो जानती है मैं दो महीने बाद आऊंगी, बट वो क्या है, मेरा आया है तीन अगस्त, मैंने bangladesh से आया हूँ, वो सब कुछ जानती है। मैंने पैसा उधार लेके फिर मैंने टिकट विकट करा के बच्चा लेके मैं आ गया हूँ फैमिली के अगेंस्ट आके, क्योंकि फैमिली भी बोल रहा था जो जाओगे तो मार देगी तुमको, क्योंकि उन, उन्होंने क्या है फैमिली को बहुत धमकाया, बहुत धमकाया। उसके बाद मैं आया हूँ तीन अगस्त में, इसके इस मतलब मेरा जो लॉयर है रेनू दीदी से मैं पहले से ही कॉन्टेक्ट किया है, जो ऐसा ऐसा है प्लीज मेरा को कुछ कर दो। तो उन्होंने बोला तुम हाँ ठीक है तुम आओ मैं देखूंगी तुम्हारा केस। फिर मैंने उनके घर ही आ गया, उन्होंने मेरे हेल्प किया है, उनको उधर से मेरे को टैक्सी बुक करा दिया है, इधर से बैठ के मैंने उस टैक्सी से आ गया उनके घर। घर आने के बाद चा, चार तारीख में मैंने उनको फोन किया जे मैं तो आ चुकी हूँ, तो आप, आप क्या करोगी। तो बोला तू तो क्राउन प्लाजा पे आ जा, आप जाके क्राउन प्लाजा पे की पूछ सकती है जो चार तारीख में एक लड़की इसका बच्चा लेके चार पांच घंटा थी कि नहीं। मैं ग्राउंड प्लाजा में चार घंटे उसके लिए वेट किया, इतनी तकलीफ दिया इस बच्चा को, मन में मतलब कुछ खाने के भी नहीं थी मेरे पास, इतनी वो डिस्टर्ब किया। उस, उधर का जो पुलिस बोल रही है क्या हुआ है तेरे साथ, मैंने बोला है मेरा हस्बैंड बोला है इधर आने के लिए, वो मिलने आएगी, कहा आया नहीं अभी तक। मैंने बोला नहीं, कहो तो फ्रॉड कर रही है तेरे साथ, तो चली जा घर। मैंने बोला कहाँ जाऊंगी। फिर मेरा हस्बैंड आया है, आके एक रेस्टोरेंट पे लेके गया, बच्चा को भी थोड़ा खिलाया। खिलाने के बाद मैंने बोला कहाँ जा रही हो, बोला घर लेके नहीं जाओगी, बोला नहीं घर, घर नहीं ले सकती है, तुम लोगों को घर नहीं ले सकती हो। मैंने बोला क्यों, कहा नहीं ले सकती हूँ। तो मैं कहाँ लेके जा रही हूँ, क्योंकि देखना कहाँ लेके जा रही हूँ। उसके बाद उन्होंने क्या है नॉलेज पार्क के बाजू में, मेरे पास सारे पेपर है, नॉलेज पार्क के बाजू में एक होटल है द ड्यूलिंग इन, उन पे उन्होंने एक रात का स्टे करने का या बुक कर दिया है। उसके बाद मैंने उस होटल पे थी, आप उधर जाके भी इंफॉर्मेशन ले सकती है। तो उस होटल पे रुकने के बाद उन्हें एक दिन का नाइट का बिल दिया है, अगले दिन का कोई बिल नहीं दिया। और बच्चा का खाने का भी बोल के आया था खाने का आ, देना, उसके बाद उन्होंने खाने का भी कोई पैसा नहीं दिया। उसके अगले दिन मेरे को होटल वालों ने बोल रही है तो आपको चेकआउट है।
ये बताइए, saurabhkant tiwari से हमने बात की थी तो उनका ये कहना है कि उनका जबरन धर्म परिवर्तन आप लोगों के परिवार वालों ने किया।
नहीं नहीं, ये झूठ बोल रही है उन्होंने, एक बिल्कुल झूठ बोल रही है। मतलब उन्होंने क्या है, आप एक बात बताइए, आपको कोई जबरदस्ती मुस्लिम बना सकती है? आप बताइए, आप एक सुस्त आदमी है, तो उसके बाद आप दो साल कैसे स्टे किया? दो साल में एक बच्चा पैदा कर दिया, उस लड़की के साथ थी अपनी ही कंपनी क्वार्टर में, उसका भी मेरे पास यह है, वो जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो भी बिल है मेरे पास, आप उसको भी देख सकती है। उन्होंने सारे के सारे झूठ बोल रही है।
ये भी कह रहे थे कि उन्होंने धीरे धीरे पहले पाँच लाख रुपए की रकम मांगी और जबरन उनके ऊपर दबाव बनाता, बनाया था, आपके ऊपर हनी ट्रैप करने का भी आरोप लगा।
नहीं नहीं, ये झूठ है, झूठ है। जहाँ ये जो आप वो बोल रही ना पाँच लाख रुपये है, ये क्या है जो मुस्लिम धर्म अनुसार शादी करती है तो निकाह एक रहम रहती है जो पत्नी के पास मतलब फिजिकल रिलेशन होने से पहले उसको पूरा करनी है। बट मेरा हस्बैंड कुछ दिन बाद दिया है, हाँ ये सही है जो उन्होंने पाँच लाख रुपये दिया था, वो एक डिपॉजिट बना दिया था मेरे को, जो डिपॉजिट से कुछ मतलब तीन चार महीने बाद बाद कुछ पैसा आती थी जैसे दो हजार तीन हजार करके, वो डिपॉजिट मैंने तोड़ दिया, तोड़ के मैंने इस जो आठ महीने का खर्चा उसमें से ही चलाया, अब उसको डिपॉजिट नहीं है।
ये भी आरोप लग रहे हैं, लगा रहे हैं कि आप लोगों ने कम से कम साठ से सत्तर लाख रुपया उनसे ले लिया, आपके परिवार वालों ने।
आप आप आ, ये झूठ है, ये सरासर उन्होंने झूठ बोल रही है। आप उनको पूछिए जब आपका bangladesh का सैलरी कितनी है, आप उनका bangladesh में कंपनी है, जो मैंने अपने नाम बताया था, उनका सारे डिटेल्स है मैं आपको दे दूंगी। आप उनको पूछिए जब आपका bangladesh का सैलरी कितनी थी, एक लाख लगभग मैं जितनी जानती हूँ एक लाख आ, मतलब पच्चीस हजार ऐसे ही कुछ है, मतलब मैं जितनी जानती हूँ, मैं पूरा जानकारी नहीं है, बट इतनी मिलती है, इससे कम ही मिलेगी, ज्यादा नहीं है। तो आप उनको पूछिए जब आप जिस क्वार्टर में रहती थी उसका ही तो अस्सी हजार टका भाड़ा ही था, और इलेक्ट्रिसिटी बिल देके तीस हजार आपको ऐसे ही मंथली देना पड़ती है।
क्या वहां पर उन्होंने आपके लिए कोई घर खरीदा था?
नहीं, ये झूठ है, ये मेरा पापा ने दिया था, वो तो उसके वजह से ही मेरे को शादी किया है।
अच्छा,
हाँ, वो सारे सारे के सारे झूठ बोल रही है। वो जो बोल रही है आप उनको पूछिए, जब आपका बैंक अकाउंट स्टेटमेंट दीजिए, इस लड़की का बैंक अकाउंट, मैंने मेरा बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट दूंगी, उनका बैंक अकाउंट से मेरे बैंक अकाउंट में कोई पैसा बा कैसे उसका परिवार से कहीं से भी गया है तो आपको जो बोलेंगे मैं मान लूंगी। आप उनको स्टेटमेंट देने के लिए बोलिए।
कह रहे कि पूरे परिवार ने, sonia के परिवार ने जो है पूरी प्लानिंग के तहत उन्हें फंसाया है।
आप एक बात बताइए, उनका उम्र देखिए 47 है, अब मेरा 30 है। आप उनको ये बोलिए तुम सौ सौ लोगों को दिन में मेंटेन करती हो, तुम एक डीजीएम हो, सर्विस का हेड हो, तो तुमको कैसे ट्रैप में ले लिया भाई? आप उनको जाके पूछिए ना कैसे ले लिया, प्रूफ दे दो कैसे ले लिया। सारा सर वो झूठ बोल रहे है, बहुत ज्यादा झूठ बोल रही है, बहुत ज्यादा। आप असली खबर निकाल लीजिए।
एक सवाल और कि क्या उनकी पत्नी जब वहां पर आई थी तो?